अब खबर एक नजर जासूसी के आरोप में ग्रफतार समाजवादी पार्टी सांसिद मुनवर सलीम के पिये फरहत को आठ नमबर तक पुलिस फिरासत में भेज़ दिया गया है आरोप ये है कि फरहत पाक उचायो के करमशारी मेमूद अक्तर के जासूसी नेटवर्क का हिस्सा था जासूसी के आरोप में पहले से गिरफतार शोयब हसन, मुलाना रमजान और सुभाज जांगिर और फरहत को आमें सामने बटा कर पूछता चूपी पाकिस्तान सरकार में सूचना मंत्री परवेज राश्ट को बरखास कर दिया गया है डॉन न्यूज में छपी पाक सीना और शरीफ सरकार में मदबेती खबरे लीग करने के आरोप में उन्हें हटाया गया मारत और चीन के एने से अगले हफ़ते दिपक्षी संबंदों पर मुलाकात करेंगे अजिट डॉबल और उनके काउंटर पार्ट यांग जेशी की मुलाकात हैदराबाद में होगी मारत विदेशी लड़ाकों विमान निर्माताओं से 200 जेट खरीदने को तयार बरशवते विमान भारते पार्टनर के साथ मिलकर बने दिल्ली के सबसे सुरक्षित माने जाने वाले विज़चौ के लाके में एक शक्स ने आपने दाकी कुशिश की केंडिय प्रोदुशन यंतरन बोर्ट के मताबिक दिल्ली की हवा बीते दो सालों के मुकाबले ज्यादा खराब हो सकती है मुबई की लोकल ट्रेन में सफर करने वालों के लिए खुश खबरी आज सेंट्रल और वेस्टन रेलवे दोनों ही रूट्स पर मेगा ब्लाक नहीं कहे दिवाली और छट के मौके पर रेलवे चलाएगी 68 स्पेशल ट्रेनी त्योवारी सीजन में लगाएगी कुल 1761 फेरे कोईमबटूर में चार जंगली हाथियों के जुन्ड से दहशत में ग्रामीन हाथियों ने कहीं घरों को पहुचा आया नुकसान एक गरीब परिवार के आंगा में लगे पेड भी उखाड़े